हेलो इंजीनियर्स, मैं इंजीनियर प्रिंस सिंह, आपका दोस्त, आपका होस्ट, आपका स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel civil Pitamah the civil engineers learning platform. Engineers, आज हम आपके लिए एक बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक लेके आए हैं, what is dry volume. Dry volume क्या है और what is dry coefficient भी हम इसे बोल सकते हैं। देखिए इंजीनियर्स, इससे पहले हमने एक वीडियो बनाई थी सीमेंट कंक्रीट कैलकुलेशन का, जिसमें हमने सैंड कैलकुलेट किया था, सीमेंट कैलकुलेट किया था, aggregate कैलकुलेट किया था, जिसमें हमने wet volume को ड्राई में कन्वर्ट किया था बाय मल्टीप्लाइंग 1.54। देखिए 1.54 है क्या, आता कैसे है, इसे हम एक एग्जांपल के थ्रू आपको एक्सप्लेन करेंगे। और एक और वीडियो हमारी आई थी जिसमें हमने कैलकुलेट किया था Cement Mortar का, जिसमें हमने यूज़ किया था सैंड को और सीमेंट को wet volume से dry volume में कन्वर्ट करने के लिए मल्टीप्लाई किया था 1.33 से और 1.34 से। तो ये 1.33 क्या है और 1.34 क्या है या 1.54 क्या है, ये कैसे आता है, इसे हम एक एग्जाम्पल के थ्रू आपको प्रॉपर तरीके से एक्सप्लेन करेंगे। तो चलिए सबसे पहले मैं बताऊंगा what is 1.54 और ये आता कैसे है और सीमेंट कंक्रीट में हम इसे यूज़ करते हैं। चलिए देखते हैं अपने टॉपिक को। इसको एक्सप्लेन करने के लिए मैंने एक कंटेनर लिया हुआ है, खाली कंटेनर लिया हुआ है, जिसमें कि मैं मिक्सचर डालूंगा अपना ड्राई फॉर्म में सीमेंट का, सैंड का, aggregate का। तो चलिए देखते हैं इस कंटेनर में हम डालते हैं। जब हमने डाला dry volume, अब इसमें हम थोड़ा सा वाटर ऐड करेंगे। वाटर जब हम ऐड करेंगे तो ये थोड़ा सा सेटल डाउन हो गया हमारे वाटर ऐड डालने के बाद। ये क्यों हुआ, इसका रीज़न क्या है? जो हमारे पास ड्राई इंग्रेडिएंट्स थे उसमें एयर वाइड्स होते हैं जो वाटर डालने के बाद ऑब्जर्व होकर सेटल डाउन हो जाते हैं, पोर्स उसके भर जाते हैं वाटर से, तो इसलिए थोड़ा सा ये क्वांटिटी कम हो जाती है। अब देखिए सीमेंट की जो कंप्रेसिबिलिटी इंडेक्स होती है वो जीरो होती है, सैंड की 33 और 34% होता है, और सिमिलरली जब aggregate की बात करें तो 20% होता है। तो देखिए ये बॉटम पोर्शन है हमारा कंटेनर का, और ये जो अपर पोर्शन है, ये जो हमारा डाले थे हमने इनिशियल सीमेंट में ड्राई फॉर्म में, तो इतना था। जब हमने वाटर ऐड किया इसमें तो ये इतना हो गया। तो इन दोनों के जो गैप हुआ उसे हम 54% कंसिडर करते हैं। तो देखिए इसको मैं कैलकुलेशन के माध्यम से आपको और ज़्यादा क्लियर करता हूँ। तो चलिए चलते हैं कैलकुलेशन की तरफ। देखिए इसमें कैलकुलेशन में मैंने फॉर कंक्रीट 1 मीटर क्यूब लिया है, 54% जो हमारा सेटलमेंट हुआ है। अब देखिए मैं क्या करता हूँ, dry volume निकालने के लिए एक फार्मूला है, wet volume plus 54% of wet volume. तो wet volume में हम 1 की वैल्यू पुट करेंगे। देखिए ध्यान दीजिएगा wet volume क्योंकि हम 1 मीटर क्यूब के लिए निकाल रहे हैं, आपको समझा रहे हैं, एक्सप्लेनेशन दे रहे हैं। तो देखिए जब 54% को हम फ्रैक्शन फॉर्म में कन्वर्ट करेंगे तो 54 डिवाइडेड बाई 100 लिख सकते हैं। अब देखिए अब wet volume जो हमारा 1 है तो प्लस 1। अब देखिए इसको जब हम कैलकुलेट करेंगे तो ये हमारा 1 एज इट इज 1 आएगा, प्लस जब हम इसको कैलकुलेट करेंगे तो 0.54 होगा।
जब हम ऐड करते हैं तो 1.54 हमारा Dry volume आता है। इसी को हम मल्टीप्लाई करते हैं सीमेंट निकालने के लिए, सैंड निकालने के लिए, aggregate निकालने के लिए, वेट फॉर्म से ड्राई फॉर्म में कन्वर्ट करते हैं। जब हम कैलकुलेशन करते हैं किसके लिए, सीमेंट Concrete के लिए। अब सिमिलरली चलिए मेरे साथ आप देखिए हम 1.33 कहाँ से लाए और 1.34 क्या होता है और इसे हम Cement Mortar में कैसे यूज करते हैं, कैसे लाते हैं। देखिए इसको समझाने के लिए हमने सेम एक कंटेनर लिया, खाली लिया, सेम प्रोसेस रिपीट करते हैं, बट हाँ इसमें क्या हुआ, इसमें ड्राई फॉर्मेट में हमारा केवल सीमेंट और सैंड होगा। तो चलिए सीमेंट और सैंड हम इसमें डालते हैं। जब हम सीमेंट और सैंड डाले तो ये हमारा ड्राई फॉर्म में है। इसमें अब हम वाटर ऐड करेंगे वेट फॉर्म में करने के लिए। जब हमने वाटर ऐड किया तो देखिए ये ऑटोमेटिक सिमिलरली पिछले स्लाइड में जैसे मैंने बताया था, इसमें भी थोड़ा सा वो हुआ, इसलिए हुआ क्योंकि जो एयर वॉइड्स थे वो रिमूव हो गए, हट गए। तो देखिए इसमें क्या होता है, सीमेंट का ऑलरेडी मैंने बताया था कंप्रेसिबिलिटी इंडेक्स जीरो होता है और सैंड में जो है 33 और 34% होता है। देखिए जो हमारा इनिशियल था, इनिशियल यानी कि जब हम ड्राई फॉर्म में डाले थे तो इतना था, जब हमने इसमें वाटर डाला तो wet volume थोड़ा सा कम हुआ। तो इन दोनों का गैप जो हम जनरली कंसिडर करते हैं 33% और 34%। अब इसको एक कैलकुलेशन के माध्यम से देखते हैं, जैसे कि मैंने प्रीवियसली दिखाया था। चलिए फिर चलते हैं कैलकुलेशन की तरफ। देखिए इसको भी समझाने के लिए मैंने वही सेम लिया है, for cement mortar 1 metre cube 33% और 34%। अब देखिए इसको मैं क्या करता हूँ कि अब Dry volume निकालता हूँ, सेम फॉर्मूला लगाएंगे, wet volume plus 33% of wet volume. यहाँ पे हम 33 कंसिडर कर रहे हैं क्योंकि हम यहाँ पे Cement Mortar के लिए निकाल रहे हैं। तो देखिए wet volume हमने 1 लिया क्योंकि मैंने ऑलरेडी बताया था 1 मीटर क्यूब के लिए है। फिर इसको 33 डिवाइडेड बाई 100 क्यूब है क्योंकि ये फ्रिक्शन फॉर्म इसको कन्वर्ट किया ना, फिर प्लस 1 wet volume, जब हम इसको करेंगे तो 1 हमारा एज इट इज रहेगा, प्लस 0.33, जब हम इन दोनों को ऐड करेंगे तो हमारा Dry volume आएगा 1.33। ये जो है हम मल्टीप्लाई करेंगे जब Cement Mortar का कैलकुलेशन करेंगे तब। अब मैं समझ सकता हूँ कि ये कॉन्सेप्ट आपका क्लियर हुआ होगा प्रॉपर तरीके से। अब आपको ये चीज़ें समझ में आई होंगी। अगर नहीं समझ में आई तो एक और एग्जांपल बताता हूँ मैं, एक सिंपल सा एग्जांपल बताता हूँ मैं, गौर से सुनिए। आप इसको अपने घर में ट्राई करिए। एक ब्रेड का टुकड़ा लीजिए, ब्रेड जो हम खाते हैं उसे क्या करिए आप कि वाटर में पोर करिए। तो देखिएगा जो इनिशियल रहा होगा ब्रेड, जो ड्राई फॉर्म में रहा होगा वो ज़्यादा क्वांटिटी में रहा होगा। जैसे ही मैंने वाटर ऐड किया वो थोड़ा सा कम हो गया। यही होता है हमारा wet volume और Dry volume का कॉन्सेप्ट। इसे आप प्रैक्टिकल करके देखिए और समझिए। देखिए एक आपको नोट्स बनाने के लिए मैंने एक पॉइंट दिया है, what is 1.54 in concrete, जो मैंने बताया है उसका एक मैंने रिटन फॉर्म में आपको नोट्स दिया है कि आपको नोट्स बनाना हो तो आप नोट्स बना लें। देखिए one different dry ingredients of concrete like cement, sand, aggregate mix by adding water, then the calculation of dry volume of concrete. जो मैंने बताया कि तीनों फॉर्मेट जब हम डालते हैं, किसका, सीमेंट का, सैंड का, aggregate का, जब हम उसे वाटर से मिक्स करते हैं तो देखिए it because of the compressibility index of this material where cement मैंने ऑलरेडी बताया zero, sand has 33 to 34 and aggregate 20% compressibility index. ये हमारा नोट्स है 1.54 In concrete के लिए। आप इसे चाहें तो नोट डाउन कर लें, या तो आप कैलकुलेशन से याद रखें या तो इस पर्पज से याद रखें। तो सिमिलरली आते हैं व्हाट इज 1.33 और 1.34 In mortar. सेम वही चीज़ है, इसमें दो इंग्रेडिएंट्स होंगे हमारे, सीमेंट होगा, सैंड होगा। वहाँ पे भी कंप्रेसिबिलिटी इंडेक्स सीमेंट की जीरो होगी, सैंड की 33% टू 34% कंप्रेसिबिलिटी इंडेक्स होगा। तो इसको आप नोट्स बना लें, नोट्स से याद कर लें या कैलकुलेशन से याद कर लें, जैसे आपको कॉन्सेप्ट क्लियर हो सके उसे आप क्लियर कर लें। इंजीनियर्स, अगर ये वीडियो आपको पसंद आई तो please like, share and subscribe our channel, ताकि हम आपके लिए एक और मज़ेदार ऐसी वीडियो लाएं। तब तक के लिए आप हमारे चैनल के साथ बने रहें। जय हिंद, जय भारत।